आज डिस्कस करने वाले हैं हम सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन होने का कारण क्या था, इसका क्या प्रभाव पड़ा, इसके क्या परिणाम हुआ, इसके बारे में हम जानेंगे। इसके साथ ही यदि आप एग्ज़ाम में answer writing लिखते हैं तो किस तरीके से लिखा जाएगा कि आप अधिक से अधिक नंबर गेन कर सकें, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो हम जानते हैं कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था। तो पहले जानते हैं कि सविनय अवज्ञा का अर्थ क्या होता है। तो सविनय का अर्थ होता है कि विनय करना या फिर यूँ कहें कि निवेदन करना, और अवज्ञा का अर्थ होता है कि अवहेलना करना, आज्ञा की अवहेलना करना, यानी विनय पूर्वक आज्ञा की अवहेलना करना, इसे ही सविनय अवज्ञा बोलते हैं। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन कैसे प्रारंभ हुआ, कब प्रारंभ हुआ, इसको जानते हैं। तो जो है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का जो अनुमति है वो लाहौर अधिवेशन जो कब हुआ था, उन्नीस सौ उनतीस में। उनतीस उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर का अधिवेशन हुआ था, जिसकी अध्यक्षता कर रहे थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, जे एम नेहरू। यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू इस अधिवेशन की अध्यक्षता कर रहे थे और इसी अधिवेशन में सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने की अनुमति मिली थी कि गांधी जी के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन किया जाएगा। गांधी जी ये अच्छी तरह से जानते थे कि भारत की जो जनता है, भारत के जो लोग हैं, वो इस आंदोलन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, हमारा साथ नहीं देंगे, क्योंकि इसके पहले जो आंदोलन हुआ था असहयोग आंदोलन, वो जब अपने चरम सीमा पे था तो उसको चौरी चौरा कांड के कारण स्थगित कर दिया गया था, जिसके कारण जनता बहुत नाराज़ थी, नाखुश थी, इसलिए वो इस आंदोलन में पार्टिसिपेट नहीं करेगी। ये गांधी जी अच्छी तरह से जानते थे। इसलिए गांधी जी इस आंदोलन को प्रारंभ करने से पहले अपनी ग्यारह सूत्री मांग रखते हैं। कितनी सूत्री? ग्यारह। ग्यारह सूत्री मांग रखते हैं, यानी ग्यारह मांग रखते हैं किसके सामने? इरविन के सामने। इरविन इरविन के सामने गांधी जी अपनी मांग को रखते हैं, क्योंकि इरविन उस समय भारत का वायसराय था और गांधी जी ने जो अपनी ये मांग रखी उसको सबसे पहले सर्वप्रथम गांधी जी ने प्रकाशित किया किसमें? तीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को यंग इंडिया में। उनकी एक बुक थी यंग इंडिया। तो गांधी जी ने इस बुक में सर्वप्रथम अपने ग्यारह सूत्री मांग को तीस जनवरी उन्नीस सौ तीस में क्या करते हैं? प्रकाशित करते हैं।
और फिर उसके बाद इरविन को पत्र लिख करके, यानी पत्र के माध्यम से मार्च 1930 में अपनी इस मांग को रखते हैं इरविन के सामने। और वो अच्छी तरह से ये जानते थे कि उनकी इस मांग को स्वीकार नहीं किया जाएगा और वो चाहते भी थे कि उनकी इस मांग को स्वीकार न किया जाए, क्योंकि भारत की जो जनता है वो हमारे पक्ष में आ सके, यानी कि जो हम आंदोलन करने जा रहे हैं उसमें वो पार्टिसिपेट कर सके। क्योंकि जो ये मांग रखे थे ग्यारह सूत्री, उसमें कहा गया था कि जो उनका फर्स्ट मांग था, गांधी जी का जो फर्स्ट मांग था वो था, क्या बोलते हैं कि वो था रुपया स्टर्लिंग अनुपात को कम किया जाए। क्या था? रुपया स्टर्लिंग को कम किया जाए। यहाँ पे स्टर्लिंग का मतलब होता है कि जैसे वर्तमान समय में हमारा रुपया और डॉलर है, तो रुपया को डॉलर में एक्सचेंज किया जाता है, उस, उसी तरह उस समय में रुपया को स्टर्लिंग में एक्सचेंज किया जाता था। तो गांधी जी ने कहा कि रुपया और स्टर्लिंग अनुपात को कम किया जाए, जिससे व्यापारियों को लाभ होगा अगर इस मांग को स्वीकार कर लिया जाता है तो। भारतीय जहाज उद्योग को संरक्षण प्रदान किया जाए, भारतीय कॉटन इंडस्ट्री को संरक्षण प्रदान किया जाए, यानी कि इन सबको जब संरक्षण प्रदान किया जाएगा, अनुपात को कम किया जाएगा, तो जो भारत के क्या है व्यापारी वर्ग है उनको क्या होगा, लाभ होगा। इसलिए गांधी जी ने इस मांग को रखा, लेकिन इरविन द्वारा इस मांग को अस्वीकार कर दिया जाता है। और इसके बाद जो व्यापारी वर्ग थे उनको ये लगा कि गांधी जी जो मांग कर रहे हैं वह उनके फ़ायदे के लिए कर रहे हैं, उनके हक के लिए कर रहे हैं, और इस मांग को ब्रिटिश सरकार द्वारा अस्वीकार किया जा रहा है, तो हमें गांधी का क्या करना चाहिए, साथ देना चाहिए, हमें गांधी के इस आंदोलन में भाग लेना चाहिए, हमें ब्रिटिश सरकार की बगावत करनी चाहिए। इसलिए व्यापारी वर्ग भी गांधी के क्या हो गए, पक्ष में हो गए। और गांधी जी ने इसके साथ ही साथ भू राजस्व में पचास परसेंट की कटौती की जाए। कितने परसेंट की? पचास परसेंट की। अगर भू राजस्व में पचास परसेंट की कटौती की जाती है तो किसको लाभ होगा? किसान वर्ग को लाभ होगा। तो लेकिन इस मांग को भी ब्रिटिश सरकार द्वारा अस्वीकार कर दिया जाता है। तो जो किसान वर्ग थे वो भी किसके पक्ष में हो गए? गांधी जी के पक्ष में हो गए, गांधी जी का साथ देने लगे। और उच्च सरकारी सेवाओं का जो वेतन है उसमें कटौती की जाए, क्योंकि जो उच्च सेवा था, उच्च पद था, वो भारतीयों को मिलते नहीं थे। बड़े-बड़े जो भी पद थे उस पर ब्रिटिश सरकार के लोग ही रहते थे, इसलिए उनके वेतन में भी कमी की जाए, सैन्य खर्चों की कटौती में कमी की जाए, भारतीयों को उनकी सुरक्षा के लिए हथियार प्रदान किया जाए, ये भी मांग रखे थे गांधी जी। इसमें ध्यान देने वाली बात ये है कि गांधी जी अहिंसा के पुजारी थे, वे अहिंसावादी थे, लेकिन वहाँ यहाँ पर वे इनडायरेक्टली हिंसा को प्रोत्साहित कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, क्योंकि उन्होंने हथियार की मांग की कि सुरक्षा के लिए भारतीयों को हथियार प्रदान किया जाए और राजनीतिक कैदियों की रिहाई की जाए।
नमक को जो नमक कर है उसको समाप्त किया जाए और उपयोग के लिए नमक बनाने का जो अधिकार है उसे प्रदान किया जाए। और जो मादक पदार्थ की जो दुकानें हैं उनके सामने भी धरना देने की अनुमति दी जाए। जैसे कि मादक पदार्थ के लोग पहले बहुत सेवन करते थे तो जो भारत की महिलाएँ थीं उनको बहुत ज़्यादा दिक्कतें होती थी। अगर धरना देने की अनुमति नहीं मिलेगी तो जो इंडिया की महिलाएँ हैं वो भी गांधी जी, गांधी के पक्ष में हो जाएँगी, गांधी जी के, इसलिए गांधी जी ने ये भी मांग रखी। और नमक कर समाप्त करने की मांग इसलिए रखा गया क्योंकि नमक जो है वो सबकी प्राथमिक आवश्यकता थी, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो, सबकी आवश्यकताएँ थी। इसलिए गांधी जी ने नमक कर को भी इसमें शामिल किया। और इसके साथ ही साथ जो उस समय की संस्था जैसे कि C I D C I D जो संस्था थी, सी I D जैसे संस्था में सुधार किया जाए, ये भी मांग गांधी जी रखे। लेकिन उनके इस मांग को क्या किया जाता है, अस्वीकार किया कर दिया जाता है। गांधी जी अच्छी तरह से जानते थे कि उनकी मांग को अस्वीकार किया जाएगा और वे चाहते भी थे कि उनकी मांग को अस्वीकार किया जाए ताकि लोग उनके पक्ष में आकर के इस आंदोलन में पार्टिसिपेट करें, भाग लें, उनका साथ दें। और गांधी जी का जब ये मांग अस्वीकार कर दिया जाता है तो गांधी जी इस मांग में से बस एक मांग को आधार बना करके इस आंदोलन की शुरुआत करते हैं। किस आंदोलन की? सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत करते हैं। तो वो जो मांग थी जिसको उन्होंने आधार बनाकर सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया था, वो मांग था नमक। क्या था? नमक। यानी कि नमक पे जो कर है उसको समाप्त किया जाए, यानी नमक को आधार बनाकर गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या किया, प्रारंभ किया। तो जो है कि एक बार और ध्यान रखिए कि जो नमक पे कर लगाया गया था वो लगाया गया था अठारह सौ बयासी में। कब लगाया गया था? अठारह सौ बयासी में। और लगभग पैंसठ से सत्तर परसेंट, पैंसठ से सत्तर परसेंटेज टैक्स था नमक पर, इसलिए गांधी जी नमक टैक्स को क्या करना चाहते थे, समाप्त करना चाहते थे। नमक कर को समाप्त करने के लिए गांधी जी ने सर्वप्रथम अपनी यात्रा जो है वो साबरमती से प्रारंभ की। साबरमती जो है वो अहमदाबाद में पड़ता है। तो साबरमती से गांधी जी ने यात्रा प्रारंभ की और कहाँ तक चले, दांडी तक चले। कहाँ तक? दांडी। दांडी जो है वो नवसारी जिले में पड़ता है। और गांधी जी ने तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ पचहत्तर किलोमीटर की यात्रा की, कहीं कहीं चेंज भी देता है। तो 375 किलोमीटर की यात्रा तय की और जो गांधी जी साबरमती आश्रम से चले थे तो उनके साथ कितने लोग चले थे? अठहत्तर लोग चले थे। और गांधी जी ने इस यात्रा को कितने दिनों में पूरा किया? 24 दिनों में पूरा किया था। और ये प्रारंभ जब ये चले थे, किस डेट से इन्होंने चलना प्रारंभ किया था, तो गांधी जी जो थे बारह मार्च, बारह मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से यात्रा अपनी प्रारंभ की थी और छः अप्रैल, सिक्स अप्रैल 1930 को ये कहाँ पहुँचे थे? दांडी। कहाँ पहुँचे थे? दांडी पहुँच करके इन्होंने नमक कर को क्या किया था? तोड़ा था।
तो जब ये प्रारंभ में चलना स्टार्ट किए थे तो इनके साथ कितने लोग गए थे? अठहत्तर लोग गए थे। लेकिन जैसे जैसे गांधी आगे बढ़ते गए, उनके साथ भारत के लोग जुड़ते गए, हज़ारों की तादाद में लोग जुड़ते गए जुड़ते गए। गांधी जी ने ये कहा कि जो जहाँ है, जिस जगह है, वहीं से ये आंदोलन प्रारंभ कर दे नमक कर तोड़ने का। जैसे कि ये आंदोलन प्रारंभ जब किया गया मतलब गांधी जी ने ये कहा कि जो जहाँ है वहीं प्रारंभ कर दे तो केरल में केलर के, केलर में सॉरी केरल केरल में भी ये आंदोलन हुआ। तो इस आंदोलन को जैसे वहाँ पे भी नमक कर तोड़ा गया तो पायनूर से कालीकट तक की यात्रा हुई। पायनूर से कालीकट तट तक चल करके नमक कानून को तोड़ा गया और इस यात्रा के जो लीडर थे, वे थे के केलप्पन। कौन थे? के केलप्पन। के ल आधा प प न। के केलप्पन थे। के केलप्पन इस यात्रा को लीड किए और नमक कर तोड़ा केरल में। और मद्रास में भी इसी तरीके से लोगों ने नमक को तोड़ा, नमक कर को। और वहाँ के जो लीडर थे, उन्होंने जो मद्रास में लीडरशिप किए थे, वे थे सी राजगोपालाचारी। सी राजगोपालाचारी जी किए थे वहाँ नेतृत्व। और ये नमक तोड़ा गया था त्रिशनापल्ली से चल करके वेदरायण तक। त्रिशनापल्ली से वेदरायण तक चल करके नमक कर को तोड़ा गया था। सी राजगोपालाचारी ने इसका नेतृत्व किया था। और एक चीज़ आप लोग और ध्यान रखिए कि जो सी राजगोपालाचारी थे, उनको लगभग उन्नीस सौ सैंतीस, सी राजगोपालाचारी को उन्नीस सौ सैंतीस के आसपास मद्रास प्रांत का मुख्यमंत्री भी बनाया जाता है और बंगाल के गवर्नर भी बनते हैं सी राजगोपालाचारी। और स्वतंत्र भारत के पहले वायसराय भी बने और आधुनिक मद्रास के निर्माण में उनका बहुत बड़ा योगदान है। ये चीज़ भी आप लोग ध्यान रखिएगा कि सी राजगोपालाचारी का क्या क्या योगदान रहा है, वो क्या क्या थे। इसके साथ ही साथ ये आंदोलन ये आंदोलन जो है उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत, जो इस समय अब वर्तमान समय में पाकिस्तान में पड़ता है, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में एक पेशावर जगह था। क्या नाम था? पेशावर। पेशावर। पेशावर एक जगह था, वहाँ पर भी इस आंदोलन, यह आंदोलन हुआ और इस आंदोलन में, इस आंदोलन के जो लीडर थे, जो नेतृत्वकर्ता थे, वे थे खान गब, खान अब्दुल गफ्फार खान, जिनको आ, हम लोग सीमांत गांधी के नाम से भी जानते हैं। इन्होंने एक दल बनाया जिसका नाम था खुदाई खिदमतगार। क्या नाम था? खुदाई खिदमतगार। और इस दल को लाल कुर्ता दल के भी नाम से जानते हैं, क्योंकि ये लोग लाल कुर्ता पहनते थे, रेड कुर्ता पहनते थे, इसलिए इस दल के लोगों को लाल कुर्ता दल भी बोलते हैं। और खुदाई खिदमतगार का यहाँ पे अर्थ होता है खुदा की सेवा करना। इस दल की स्थापना खान अब्दुल गफ्फार खान ने की थी पेशावर में। और जो जो हमारा पूर्वी भारत है, जिसको आज वर्तमान समय में हम लोग सेवन सिस्टर बोलते हैं, पूर्वी भारत में एक छोटी बच्ची थी जो मात्र कितने वर्ष की थी? तेरह वर्ष की। उसने भी ब्रिटिश सरकार का विरोध किया था, जिसके विरोध में आ, उसको जेल में डाल दिया गया था। इसका नाम था गेडेल्यू। क्या नाम था? गे डे ल्यू गेडेल्यू नाम था, जिसे ब्रिटिश सरकार का विरोध करने के कारण जेल में डाल दिया गया। और कहा जाता है कि इसको जेल से रिहा नहीं किया गया। जब हमारा भारत आज़ाद हुआ उसके बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसे जेल से आज़ाद किया और इस बच्ची को उपाधि दी थी किसकी? रानी की। तब से हम लोग इन्हें जानते हैं रानी गडेल्यू के नाम से। और गांधी जी ने ये कहा था कि जो जहाँ है वहीं से ये आंदोलन करे, तो जहाँ पे तट नहीं है, जैसे कि भा जो हमारा यूपी है तट नहीं है, मध्य भारत जो है वहाँ पे तट नहीं है, बिहार है उसमें भी तट नहीं है, स्थलीय मतलब स्थल है, तटीय सीमा नहीं है। तो गांधी जी ने कहा था कि ऐसे प्रांत के लोग, ऐसे राज्य के लोग क्या बोलते हैं, चौकीदार टैक्स देने से मना कर दें, वन टैक्स देने से मना कर दें। इस तरीके से ये जो आंदोलन था ये पूरे भारत में चारों तरफ से क्या हुआ, फैला, फैल गया। यानी अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाए कि दांडी यात्रा से आप क्या समझते हैं, तो आप आंसर ऐसे दे सकते हैं कि लाहौर अधिवेशन में जिस सविनय अवज्ञा आंदोलन की अनुमति प्रदान की गई थी उसको पूरा करने के लिए गांधी जी ने सबसे पहले ग्यारह सूत्री मांग रखी। जब उन मांगों को अस्वीकार मतलब कि स्वीकार नहीं किया गया, अस्वीकार कर दिया गया, तो उनमें से एक मांग अर्थात नमक को, जो नमक है उन नमक कर को समाप्त और नमक उपयोग के लिए, नमक बनाने के अधिकार को प्राप्त करने के लिए उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया। उस आंदोलन की शुरुआत जिस यात्रा से करते हैं उस, उसे दांडी यात्रा कहते हैं। ये ऐसे आप दांडी यात्रा बता सकते हैं। और ये गांधी जी के नेतृत्व में दूसरा जन आंदोलन था। पहला जो जन आंदोलन था गांधी जी के नेतृत्व में वो था असहयोग आंदोलन, और ये गांधी जी के नेतृत्व में दूसरा जन आंदोलन था, जन आंदोलन। और इसके अलावा जो जितने भी आंदोलन गांधी जी ने किए, जैसे कि सत्या क्या चंपारण आंदोलन, खेड़ा आंदोलन, अहमदाबाद आंदोलन, ये सब जो आंदोलन गांधी जी ने किया ये था स्थानीय आंदोलन, इसको ये माना जाता है। लेकिन जो ये आंदोलन हुआ असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये था क्या था, ये जन आंदोलन था। तो गांधी जी के नेतृत्व में असहयोग आंदोलन दूसरा जन आंदोलन था। कभी कभी क्वेश्चन पूछता है कि गांधी जी के नेतृत्व में दूसरा जन आंदोलन कौन सा था, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन था। कभी कभी ऐसे पूछेगा कि गांधी जी ने क्या बोलते हैं असहयोग आंदोलन प्रारंभ करने के लिए या फिर असहयोग आंदोलन में किस चीज़ को केंद्र बिंदु बनाया, तो नमक को बनाया। और गांधी जी ने असहयोग आंदोलन की, और सॉरी सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब से की, तो दांडी यात्रा से की, ये भी बता सकते हैं।
और क्वेश्चन ये भी किया जाता है कि बाकी आंदोलनों से किस तरह से, किस प्रकार से यह आंदोलन भिन्न रहा, या फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन का तीन, क्या तीन प्रमुख जो है कि कुछ विशेषताएँ बताइए, तीन प्रमुख विशेषताएँ बताइए, फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन की विशेषताएँ बताइए, किस तरीके से ये आंदोलन बाकी आंदोलनों से भिन्न था। तो आप ये बता सकते हैं कि इस आंदोलन में बहुत बड़े स्तर पर व्यापारी वर्ग ने भाग लिया, महिला वर्ग की भी इस आंदोलन में बहुत बड़ी भूमिका रही और इस आंदोलन का जो भौगोलिक विस्तार बहुत बढ़ा, जैसे कि केरल जो दक्षिण में पड़ता है, फिर पेशावर उत्तर में पड़ता है, दक्षिण से लेकर उत्तर तक, गुजरात जो पश्चिम में पड़ता है, यानी कि पश्चिम से लेकर के सेवन सिस्टर यानी कि जो पूर्वी भारत है वहाँ तक यह आंदोलन फैला, पूरे भारत में फैला, इसलिए इस आंदोलन का भौगोलिक विस्तार भी बहुत बड़ा था। आपसे अगर पूछा जाए कि इस आंदोलन का योगदान क्या रहा है तो भी आप ये बता सकते हैं कि इस आंदोलन ने देश के राष्ट्रीय आंदोलन को मजबूत करने में अहम भूमिका अदा की है, या ऐसे कह सकते हैं कि इस आंदोलन के कारण राष्ट्रीयता गांव-गांव, स्कूल-स्कूल, देश-देश, पूरे देश के कोने-कोने तक पहुंची, ये इसका योगदान रहा है। और इस आंदोलन में पहली बार व्यापारिक वर्ग, महिला वर्ग ने भाग लिया, बढ़ चढ़ के भाग लिया, हिस्सा लिया, जिसके कारण जन आंदोलन अपने चरम पर पहुंचा। साथ ही साथ इस आंदोलन का भौगोलिक विस्तार भी बहुत बड़ा रहा है, उत्तर से दक्षिण पश्चिम तक पूरा फैला ये आंदोलन। और यहाँ पर आज़ादी नहीं, मतलब कि इस आंदोलन में आज़ादी नहीं बल्कि नमक जैसे बिंदु को आधार बना करके बहुत बड़ा जन आंदोलन खड़ा कर दिया गया, जिसके कारण हमारा राष्ट्रीय आंदोलन और ज़्यादा मजबूत हुआ। ये इस आंदोलन का क्या था, योगदान रहा। अगर आपसे पूछा जाता है कि जिस समय सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चल रहा था, 1930 में। जिस समय सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था उस समय ब्रिटिश सरकार क्या कर रही थी, ऐसे क्वेश्चन अगर आपसे पूछ रहा है तो ध्यान रखिए कि जिस समय सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था उस समय वो साइमन कमीशन जो था उसका रिपोर्ट भी आया था 1930 में। फिर जो साइमन कमीशन था वो भारत में कब आया था, साइमन कमीशन भारत में 1927 में आया था। कब आया, 1927 में। और इसका गठन कब हुआ था साइमन कमीशन का, 1928 में गठन हुआ था, सॉरी 1927 में इसका गठन हुआ था, सॉरी 1927 में क्या हुआ था, साइमन कमीशन का गठन हुआ था। कहाँ हुआ था, लंदन में हुआ था। और ये भारत कब आया था, 1928 में। भारत कब आया, 1928 में। और इसने अपनी रिपोर्ट कब दी थी, 1930 में। इसी साइमन कमीशन की रिपोर्ट पर चर्चा करने के लिए बहुत बहुत से भारतीयों को जो भारतीय पार्टी थी, जैसे कांग्रेस हो गया, मुस्लिम लीग हो गया, ऐसी जो पार्टियाँ थी उनको इनवाइट किया गया था, बुलाया गया था और एक सम्मेलन आयोजित किया गया था। इसी को गोलमेज सम्मेलन बोलते हैं। इस सम्मेलन में सबको बुलाया गया था, जिसमें कांग्रेस ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। तो इसी गोलमेज सम्मेलन को आयोजित करने में ब्रिटिश सरकार क्या थी, व्यस्त थी इस समय 1930 में। और 1930 में ही भारत में क्या चल रहा था, सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था। तो क्या सविनय, क्या जो है कि कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था 1930 में? तो 1930 में फर्स्ट गोलमेज सम्मेलन हुआ था। तो आप ये कह सकते हैं कि नहीं नहीं, कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन में पार्टिसिपेट नहीं किया था, क्योंकि कांग्रेस के ऊपर जो था वो प्रेशर था, दबाव था भारतीय जनता का। क्योंकि उस समय जो सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था वो अपने चरम सीमा पे था। अगर कांग्रेस इस आंदोलन को छोड़ करके क्या बोलते हैं कि गोलमेज सम्मेलन में भाग ले लेती तो आंदोलन को रद्द करना पड़ता, समाप्त करना पड़ता, जिसके कारण भारतीय जनता में फिर से असंतोष उत्पन्न हो जाता, फिर से वो नाराज़ हो जाते, फिर से उनके अंदर गांधी जी को लेकर के अविश्वास पैदा हो जाता। इसलिए इस आंदोलन को रद्द नहीं किया गया और इसी कारण कांग्रेस ने क्या किया, प्रथम गोलमेज सम्मेलन में पार्टिसिपेट नहीं किया। तो आगे नेक्स्ट वीडियो में हम ये पढ़ेंगे कि सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कब किया गया और किस कारण किया गया, क्या कांग्रेस ने सविनय अवज्ञा आंदोलन के कारण पार्टिसिपेट फर्स्ट में नहीं की थी, तो क्या सेकंड गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने पार्टिसिपेट किया था कि नहीं किया था, इस चीज़ को हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।